Hello everyone, this is Anjali Kushwaha and welcome back to my channel. आगे के ट्रांजैक्शन देखते हैं और इनका इनकी एंट्रीज देखते हैं कि कैसे होता है। ओके, थर्ड है हमारा purchase goods for rupees fifty thousand against cheque. अब देखिए यहाँ पे क्या किया है, गुड्स को परचेज किया है, ठीक है, दोबारा रीसेल करने के लिए क्या किया है, गुड्स को परचेज किया है कितने में, पचास हज़ार में, लेकिन पेमेंट कैसे की है, चेक के थ्रू। तो परचेजेज अकाउंट क्या होगा, debit होगा। क्यों? क्योंकि परचेजेज एक्सपेंसेस क्या हो गए हैं, बढ़ गए हैं। जब एक्सपेंस बढ़ते हैं तो क्या होता है, debit होता है। और क्योंकि चेक से पैसा दिया है तो ये क्या है, एसेट्स है। एसेट्स क्या हुआ है, डिक्रीज हो गया है, तो ये क्या होगा, credit होगा। ओके, तो purchases account debit to bank account. Narration लिख देंगे, कितने हैं, फिफ्टी थाउजेंड debit और फिफ्टी थाउजेंड credit. नेक्स्ट है sold goods for rupees twenty thousand against cheque. अब क्या किया है कि गुड्स को सेल किया है, बेचा है पचा बीस हजार में, और क्या लिया है, चेक लिया है। पेमेंट जो हुई है वो चेक से हुई है, चेक रिसीव हुआ है। अब यहाँ पे क्या है, चेक रिसीव हुआ है तो बैंक इंक्रीज हो गया है। तो जो भी हमारे बिजनेस में इंक्रीज होता है, जो भी बिजनेस में आता है वो क्या होगा, debit, क्योंकि एसेट्स इंक्रीज हुई है तो debit और सेल्स credit होगा, ठीक है, क्योंकि हमने सामान बेच दिया, वो हमारे बिजनेस से चला गया है, जो भी गुड्स है वो बिजनेस से चले गए हैं। कितने गए, ट्वेंटी थाउजेंड के, तो twenty thousand debit and twenty thousand credit. अब यहाँ नरेशन लिख देना, being the goods sold and receive cheque. Paid salary rupees fifty thousand for the month of December to staff by cheque. Salary pay करी है, अब सैलरी पे करी है बेटा तो देखिए ये चेक के थ्रू करी है, तो चेक क्या हो गया, चला गया है, चेक डिक्रीज हो गया है, तो चेक डिक्रीज हो गया तो क्या होगा, credit और सैलरी क्यों एक्सपेंस बढ़ गया है तो सैलरी अकाउंट क्या होगा, debit होगा। जब एक्सपेंस बढ़ता है तो क्या होता है, debit होता है, और जब एसेट्स डिक्रीज होती है तो क्या होता है, credit होता है। तो being the salary paid to staff कितना, फिफ्टी थाउजेंड। सिक्स है receive cash rupees ten thousand from Amit. Amit कौन है, डेटर है। डेटर से हमें क्या हुआ है, कैश रिसीव हुआ है, कैश आया है। कैश क्या होता है, एसेट्स होता है। जब एसेट्स इंक्रीज होता है तो क्या होता है, debit, और डेटर क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, तो क्या हो जाएगा, credit हो जाएगा। नीचे क्या लिखेंगे हम, being the amount receive from debtor, नाम भी लिख सकते हैं हाँ अमित, कितना, टेन थाउजेंड। लास्ट है seventh, paid to Sujeet five thousand. ये कौन है हमारा, क्रेडिटर है। अब क्रेडिटर को हमने पे कर दिया तो मतलब क्या है, लाइबिलिटी कम हो गई। लाइबिलिटी कम होती है तो क्या होता है, debit होता है, ठीक है। लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो क्या होता है, debit होता है। मॉडर्न अप्रोच का जल्दी से फॉर्मूला याद करो, Debit और कैश जब डिक्रीज होता है तो क्या होता है? credit. और कैश क्या है? एसेट्स है। King amount paid to Sujeet कौन है? क्रेडिटर है, दोनों लिख सकते हो, दोनों में से एक भी लिख सकते हो। कितना? Five thousand. ओके, ये देखना है कि जो भी हमारे ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उसका इफ़ेक्ट जो जा रहा है वो किस अकाउंट में जा रहा है, और जब वो इंक्रीज होता है तो क्या होता है, और जब डिक्रीज होता है तो क्या होता है, और कुछ भी नहीं करना। ठीक है, आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।